Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं शिवप्राणे। तो आज हम बिल्कुल नए तरीके से होटल और restaurant style boiler chicken curry बनाने वाले हैं। ये खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होती है और आप इसको बिल्कुल ईजिली बना सकते हो। तो देखिए, यही वो boiler chicken curry है जो आज हमने बनाया और आज हमने बिल्कुल नए तरीके से ये chicken curry बनाया। तो आप इसको बिल्कुल ईजिली अपने घर पे या अपने रेस्टोरेंट में बना सकते हो। तो देखिए इसका टेक्सचर देखिए, इसका कलर देखिए और खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें, वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिए। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने दो के जी बॉयलर चिकन लिया, हमने इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लीन एंड वॉश कर दिए थे। तो हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे नमक, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और हम सबसे पहले इसको अच्छी तरीके से मैरिनेट करने के लिए छोड़ देंगे। और हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे फ्रेश कटा हरा धनिया और बिल्कुल इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके आधे घंटे तक हम इसको मैरिनेट करने के लिए छोड़ देंगे। देखिए हमारा आधा घंटा हो चुका है। तो हम सबसे पहले चिकन को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे बिल्कुल। तो हम कढ़ाई के अंदर ऐड कर लेंगे कुकिंग ऑयल और जैसे ही हमारा कुकिंग ऑयल अच्छे से हीट हो जाए हम इसके अंदर चिकन को ऐड करके बिल्कुल पंद्रह से बीस मिनट तक चिकन को अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। देखिए ऐसा करने से हमारे चिकन में काफ़ी अच्छा क्रिस्पी बनाता है और ये खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी रहता है। देखिए तो आपको बिल्कुल इसको अच्छी तरीके से इसको फ्राई कर लेना है, बिल्कुल सेलो फ्राई कर लेना है आपको बिल्कुल पंद्रह से बीस मिनट तक। देखिए बिल्कुल इसी प्रकार से देखिए और बिल्कुल इसको अच्छे तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। देखिए तो देखिए दस से पंद्रह मिनट के बाद हमारा चिकन अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। तो हम इसको एक प्लेट में निकाल देंगे। देखिए तो उसी के साथ अभी हम चलो ग्रेवी बना लेते हैं। तो हमने कुकिंग ऑयल में ऐड किया तेज पत्ता, कलमी और इलायची और इनको बिल्कुल अच्छी तरीके से तिड़कने देंगे ताकि इनका जो टेस्ट है बिल्कुल अच्छी तरीके से एक्टिवेट हो जाए। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे देगी मिर्च पाउडर और बिल्कुल इसको अच्छी तरीके से पकने देंगे। अच्छे तरीके से पकने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे प्याज का पेस्ट। तो हमने चार प्याज का पेस्ट बना के पहले से ही पीस के रख दिए थे। देखिए तो हम इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से ब्राउन होने तक पकने देंगे। देखिए तो हम दो के जी चिकन बनाने वाले हैं तो हमने इसमें चार से पाँच प्याज का पेस्ट बनाया और प्याज को बिल्कुल आपको अच्छे तरीके से भून लेना है। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे दो बड़े चम्मच गरम मसाला पाउडर और बिल्कुल अच्छी तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए तो यहाँ पे देखिए ये हमारा प्याज का पेस्ट बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है। तो हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे जिंगर गार्लिक का पेस्ट। देखिए तो आपको जिंगर गार्लिक का पेस्ट का थोड़ा ज़्यादा यूज करना है और जब तक कि हमारा ऑयल ऊपर नहीं आता तब तक आपको इसको अच्छी तरीके से पका लेना है।
देखिए फ्रेंड्स, तो हमको जिंगर गार्लिक का पेस्ट पकाते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो हम अभी इसके अंदर ऐड कर लेंगे एक टीस्पून नमक और एक टीस्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर पहले डालने से हमारे ग्रेवी में काफ़ी अच्छा कलर आता है, तो हम इसलिए नमक और हल्दी पाउडर पहले ऐड करते हैं इसमें। और बिल्कुल इनको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे टोमेटो पेस्ट। तो आप टोमेटो पेस्ट की जगह चॉप टोमेटो भी ऐड कर सकते हो। और टोमेटो के पेस्ट के आपको बिल्कुल ऑयल को ऊपर आने तक अच्छी तरीके से पका लेना है। इसके बाद यहाँ पे लिए हमने जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और देगी मिर्च पाउडर, और यहाँ पे हमने फ्रेश कटा हरा धनिया दिया है। देखिए तो देखिए फ्रेंड, जिंगर गार्लिक का पेस्ट और टोमेटो पेस्ट पकने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे मसाले और बहुत सारा फ्रेश कटा हरा धनिया। और अच्छी तरीके से पकाने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे थोड़ा पानी, क्योंकि हमारे मसाले नीचे लगना नहीं चाहिए और जलना नहीं चाहिए। और बिल्कुल अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए तो देखिए हमारे ग्रेवी में काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है। तो देखिए बिल्कुल दो मिनट तक हमारी ग्रेवी पकने के बाद हम इसके अंदर अभी ऐड कर लेंगे चिकन। तो फ्रेंड्स, हमने चिकन को पहले से ही सेलो फ्राई करके रख दिए थे, जिससे कि हमारा चिकन बिल्कुल अस्सी परसेंट तक अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। तो हम बाकी का बीस परसेंट हम ग्रेवी के साथ पकाने वाले हैं। देखिए तो बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको चिकन को इसको मिक्स कर लेना है। और जो बॉयलर चिकन रहता है फ्रेंड्स, जो हम इसको फ्राई कर लेते हैं तो उससे काफ़ी अच्छा हार्ड और काफ़ी अच्छा कड़क आता है, तो इसलिए हमारा बॉयलर चिकन खाने में अच्छा टेस्टी लगता है। और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे पानी। तो पानी आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हो। तो हम अभी दो किलो चिकन बनाने वाले हैं, तो हम उसी के हिसाब से पानी इसमें ऐड कर लेंगे। देखिए पानी ऐड करने के बाद बिल्कुल इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद बिल्कुल बॉयल होने तक तो अच्छी तरीके से हम इसको पकने देंगे। देखिए और हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे फ्रेश कटा हरा धनिया और बिल्कुल इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल इसको पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से हम इसको पकने देंगे। देखिए तो देखिए हमारी chicken curry में काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा है। तो इसी तरह से हम इसको पाँच मिनट पकने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट के बाद हमारा chicken curry बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो देखिए इसकी थिकनेस, इसका कलर और ये खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है। आप इसको रोटी, नान या चावल के साथ बिल्कुल इजीली खा सकते हो। तो देखिए तो बिल्कुल ऐसा चिकन बनाना चाहते हो तो वीडियो को ज़रूर देखिए। और आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नीचे दिए गए बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि हमारा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो उसी के साथ मिलते हैं हमारे अगले रेसिपी में, तब तक के लिए धन्यवाद।